नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर ब्रजेश और आज हम बात करने वाले हैं pregnancy और hypothyroidism के बारे में। pregnancy अपने आप में आ, माता के शरीर के अंदर काफ़ी बदलाव आते हैं। आ, ऐसे ही उनकी थायराइड की जो डिमांड होती है, थायराइड हार्मोन्स की जो डिमांड रहती है, वो भी pregnancy के बाद काफ़ी बढ़ जाती है। इसलिए जिन लोगों को पहले से ही hypothyroidism नाम की बीमारी रहती है, जो लोग पहले से ही गोलियां खाते हैं thyroxine की, उनको भी अपनी गोलियों में चेंजेस करना पड़ता है। कई महिलाएं ऐसी होती है जिनको पहले hypothyroidism नहीं रहता है, लेकिन pregnancy होने के बाद जब वो रेगुलर एंटीनेटल चेकअप कराते हैं तभी उनको पता चलता है कि उनको थायराइड की बीमारी भी है। तो ऐसी लेडीज़ को जिनको पहले से hypothyroidism है और ऐसी लेडीज़ को जिनको बाद में पता चला है, दोनों के लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि उनको आगे किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए। अब ये जो चेंजेस आते हैं तो पूरे बॉडी में आते हैं जहाँ पे हार्मोन की डिमांड बढ़ती है। अब मान लीजिए कि अगर हम इसको बिल्कुल ही अवॉइड करते हैं, उस पर हम ज़रा भी ध्यान नहीं देते हैं, तो क्या रिस्क हो सकते हैं। तो मान लीजिए अगर आपको थायराइड की बीमारी है, आप अपना डोज बढ़ाते नहीं हैं, या तो फिर आप चेंजेस करते नहीं हैं, या तो फिर आपका आपको पता ही नहीं है कि आपको थायराइड की बीमारी है और आप pregnancy अगर आप कंटिन्यू करते हैं तो बहुत सारे रिस्क फेस करने पड़ते हैं। जैसे कि कई बार यहाँ पे पी I H जो बोलते हैं वो हो सकता है। पी I H का मतलब है कि pregnancy के दौरान बीपी बढ़ जाता है। दूसरा, कई बार एक्लेम्पसिया का भी खतरा रहता है, जिसका मतलब है कि वहाँ पे खींच की बीमारी भी हो सकती है, जहाँ पे pregnancy में खींच आती है जो काफ़ी डेंजरस मानी जाती है। आ, कई बार अनट्रीटेड hypothyroidism के केसेस में आ, बच्चे का वज़न कम हो जाता है, मतलब कम वज़न का बच्चा पैदा होता है, जो अपने आप में एक रिस्क फैक्टर है। आ, कई बार बच्चे का मानसिक जो विकास होना चाहिए वो ठीक से नहीं होता है और वहाँ पे बच्चा एक मंद बुद्धि का पैदा हो सकता है। कई बार अपने आप ही अबॉर्शन होता है, जिसे हम बोलते हैं स्पॉन्टेनियस अबॉर्शन हो जाता है। कई बार pregnancy के दौरान और pregnancy के बाद बहुत सारा खून गिरता है, जिसकी वजह से माता के जीवन पर जोखिम आ जाता है और कई बार बच्चा मरा हुआ पैदा होता है। तो ये सारे खतरे हैं जब हम थायराइड को नज़रअंदाज करते हैं pregnancy के दौरान। तो यहाँ पे हमें pregnancy के दौरान थायराइड को बिल्कुल भी नज़रअंदाज नहीं करना है। अब ऐसी महिलाओं को जिनको पहले से hypothyroidism है और बाद में वो कंफर्म कर दे कि उनको pregnancy रह रही है, तो उन्हें किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए। सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसमें हम सावधानी कैसे बरतें और how we can prevent the risk factors and risk involve with the hypothyroidism during pregnancy.
तो सबसे पहले तो जैसे ही हम pregnancy है ऐसा पता चलता है तो तुरंत ही हमें अपना थायराइड का चेकअप करवा लेना चाहिए। हमें पहले थायराइड है कि नहीं है उससे कोई मतलब नहीं है। जिन लोगों को थायराइड है उनको भी उनके डोज, दवाई का जो डोज होता है उसमें चेंज करना पड़ता है। तो ये कब कराना चाहिए और कैसे कराना चाहिए थायराइड का चेकअप? तो सबसे पहले तो हमारा जो first half of the pregnancy रहता है, मतलब कि अगर आप मान लीजिए कि नौ महीने हैं तो शुरुआत के जो चार पाँच जो महीने होते हैं हमें वहाँ पे हर महीने थायराइड का चेकअप करवाना है। हर महीने का मतलब हमें सीरम टीएसएच और फ्री टी फोर ये दोनों रिपोर्ट हम हर महीने करते हैं। और सेकंड हाफ the pregnancy मतलब आपके आखिर के चार या पाँच जो महीने होते हैं वहाँ पर हम थायराइड का रिपोर्ट मतलब टीएसएच और फ्री टी फोर वो हम डेढ़ या दो महीने, हर डेढ़ या हर दो महीने में हम करते हैं। ये करने का मकसद यही है कि हम हर बार इसको चेक करते हैं कि ये सही है कि नहीं है, क्योंकि वो एकदम सटीक होना चाहिए, बहुत ही स्ट्रिक्ट कंट्रोल होना चाहिए, तभी जाके आपका थायराइड का टेबल सही रहेगा और साथ में ही आपका और आपके बच्चे का मानसिक और शारीरिक विकास है वो एकदम सही से चलता रहेगा। तो इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जैसे मैंने बताया कि first of the half of the pregnancy में आपको हर महीने करवाना है और सेकंड हाफ ऑफ the pregnancy में आपको हर डेढ़ या हर दो महीने में रिपोर्ट करना है। रिपोर्ट करके हमें ये नॉर्मल है कि नहीं है वो चेक करना है। अगर वो नॉर्मल नहीं है तो उसके हिसाब से हमें गोलियों का डोज वहाँ पे एडजस्ट करना है। अब कैस किस प्रकार का डोज हम एडजस्ट कर सकते हैं? तो जिन लोगों को पहले से ही hypothyroidism नाम की बीमारी है, जो लोग ऑलरेडी लेवोथायरोक्सिन नाम की जो गोली बोलते हैं, काफ़ी डोज में आती है, जैसे कि 25, 50, 75, 100, 125 माइक्रोग्राम। ये जो नॉर्मली जिनको होता है वो लोग सुबह एक गोली खाते हैं भूखे पेट को। तो जब pregnancy आती है तो वहाँ पर thyroid hormone की डिमांड बढ़ जाती है, इसकी वजह से जो डोज होता है वो भी बढ़ाना पड़ता है हमें नॉर्मली। तो यहाँ पे हम दो चीज़ कर सकते हैं, हम या तो डोज बढ़ा सकते हैं या तो फिर हम पावर भी बढ़ा सकते हैं। जनरली हमारा गोल ये रहता है कि हम टीएसएच का जो लेवल है वो लेस देन 2.5 तक रखें। वो काफ़ी कंट्रोल है, मतलब जो नॉर्मल रेफरेंस रेंज रहती है वो 0.5 से 5 तक रहती है। तो हम चाहते हैं कि एकदम अच्छा कंट्रोल हो जाए तो हम उसका lower half of the range पकड़ते हैं और वो एकदम स्ट्रिक्ट कंट्रोल करना ज़रूरी है। तो वहाँ पर हम चाहते हैं कि pregnancy के दौरान टीएसएच का लेवल जो मानते हैं कि वो हमारा गोल है जिसे हम ट्रीटमेंट से हमें अचीव करना है, वो लेस देन 2.5 का होना चाहिए। इसलिए हम या तो ये करते हैं कि जो गोली होती है, जो नॉर्मली जो गोली लेते हैं, तो हम या तो वीक में दो गोली एक्स्ट्रा लेने को कहते हैं कुछ दिनों के अंतर में, या तो फिर हम ऐसा कर सकते हैं कि हम गोली का पावर जो होता है वो बढ़ा लेते हैं। पावर का मतलब है कि जो लोग पचास की ले रहे हैं उनको हम पचहत्तर की कर देते हैं, जो पचहत्तर की ले रहे हैं उसको हम सौ कर देते हैं। तो मतलब हम उसमें या तो फिर साढ़े बारह या तो पच्चीस माइक्रोग्राम का डोज उसके ऊपर ऐड कर देते हैं। इसकी वजह से होता क्या है कि आपका थायराइड धीरे धीरे नॉर्मल हो जाना शुरू हो जाता है, क्योंकि हमारा जो फर्स्ट हाफ ऑफ pregnancy है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है बच्चे के दिमाग के डेवलपमेंट के लिए। इसलिए फर्स्ट हाफ हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसलिए हम हम first half of the pregnancy में हर महीने टेस्ट करवाते हैं और उसको तुरंत ही उसको वहाँ पे ट्रीट करके सेट कर देते हैं। और अगर सेट हो गया है तो उसको हम सिर्फ ऑब्जर्व करते हैं। ऑब्जर्वेशन में पता चलता है कि सही है कि नहीं है, कोई और एक्शन की ज़रूरत है तो वहाँ हम ले सकते हैं। तो इस तरह से हम उसको प्रिवेंट करने के लिए अर्ली इन्वेस्टिगेशन कराते हैं। अर्ली इन्वेस्टिगेशन साथ में रेगुलर इन्वेस्टिगेशन और उसके बेस पर गोलियों का सही डोज वहाँ पे सेट करना, ये उसकी ट्रीटमेंट पॉलिसी रहती है। एक चीज़ यहाँ पे ध्यान रखने वाली ये है कि pregnancy के दौरान महिलाओं को नॉर्मली भी आयरन और कैल्शियम सप्लीमेंटेशन की गोलियाँ दी जाती है। तो यहाँ याद रखिए कि जब ये गोलियाँ होती हैं, उसकी इस गोलियाँ और thyroxine की जो गोली रहती है hypothyroidism के लिए, उसका बीच में कम से कम चार घंटे का अंतर होना चाहिए। आप थायराइड की गोली और आयरन कैल्शियम की गोली साथ में नहीं ले सकते हैं। तो कई महिलाएं ऐसा करती हैं वो सुबह ही सारी गोलियां ले लेती हैं, उनको लगा इस दिन में एक बार लेनी है तो बार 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 उसको याद ना करना पड़े। लेकिन आपको यहाँ पे बहुत ध्यान रखना है, अगर आपको थायराइड की गोली सुबह लेनी है भूखे पेट को और आपको आयरन और कैल्शियम की गोली उस गोली के चार घंटे बाद कभी भी ले सकते हैं। आप दोपहर को ले सकते हैं या आप शाम को ले सकते हैं, पर आप कम से कम चार घंटे का वहाँ पर गैप रखिए ताकि thyroxine की गोली का सही इस्तेमाल हो और वो सही काम करे। वरना ये दो गोली इकट्ठी होने से थायराइड की गोली ठीक से काम नहीं करती है, इसलिए आपका टीएसएच का जो गोल होता है वो भी हम अचीव नहीं कर पाते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि pregnancy के दौरान thyroxine tablet का सही डोज यहाँ पे एडजस्ट करा जाए, उसको सही रखा जाए ताकि माँ और बच्चे दोनों का स्वास्थ्य और मानसिक डेवलपमेंट सही रहे। Thank you.